हेलो डियर स्टुडेंट्स वेल्कम टू अभी परिक्षा सो कैसे हैं आप सभी लोग उमीद करते हैं कि आप सभी लोग अपने घरों में हैं सरक्षित हैं और सेफ हैं और अपनी एक्जाम की बहुत अच्छे से त्यारी कर रहे हैं ठीक है लास्ट वीडियो में मैं आप लोग प्रशन में लेकर आई हूं उसमें में जेल प्रहनी के प्रेवियस एर के जीके याने कि तो आज की लॉट्यास में हम लोग देखने वाले हैं जनरल नॉलज के कुशिल्स तो सभी अपने दोस्तों के साथ एवीडियो शेयर कर दीजिए और सार्ट करते हैं हमारे जनरल नॉ पहला जो प्रश्ण था वो यह था किसने मेरसिन तुर्की में फिंग आर्टिस्टिक जिमनास्टिक वर्ल्ड चैलेंज कप के वर्ल्ट इवेंट में स्वन पदक जीतते हुए प्रथम भारती जिमनास्ट बनकर इतिहास रचाया अब देखिए यह जो कोश्चन है यह कोश्च प्रशन नी ना चप्पा सी दीपा करमाकर और डी अरुना रेड़ी यह करेंट का कोश्यन था और इसका जो सही उत्तत्र था वो में इपार्माकर था क्योंकि दीपा कर न करम機 कर प्रinform भारती थी इस तरह के this Kar depict है क्यो जिमनास्ट तो इसका जो सही उतर है वो यह है कि अंतराश्ट्री योग दिवस के रूप में 21 जून को UNGC ने गोशित किया है अगला प्रशन देखते हैं अगला है निम्न में से किस सिचाई प्रणाली पर मध्य प्रदेश सिचाई सम्ता सुधार परियोजना के इंद्रित है ए सागर नदी मध्यम सिचाई परियोजना बी उमकारेश्वर मेजर सिचाई परियोजना सी बुंदला माध्यम सिचाई परियोजना और डी कुंडालिया स परियोजना जिसको हम बोलते हैं कुंडलिया वी बोला जाता है कुंडलिया सिचाई परियोजना अब देखे हैं यह जो तीरों प्रश्ण ह внहीं देखें कहीं ना कहीं करन्ट अफेज से रेलेट तो आपको यहां पर यह अंदाजा लगा लएना है कि हमें अपना current affairs जो है वो बिल्कुल बहुत जादा strong रखना है क्योंकि current affairs एक्जाम में questions बन रहे हैं ठीक है चलिए तो आगे बढ़ते हैं फोर्थ जो question है हमारा वो है प्रतिष्टित परेटा के स्थल विकास परियोजना के तहट परेटन मंत्रालय द्वारा मध्य प्रदेश में विकास के लिए खाले स्थान को चैनित किया गया है ए गौलियर भी भीम बेटी का सी साची और डी खजुराहो और इसका जो सही उतर है वह है खजुराहो को परेटक इसल के रूप में चैनित किया गया है परेटन मंत्रालय द्वारा अगला प्रश्णदा निम्न में से किस योजना के तहट प्रती बूंद अधिक फसल अवधार ना आती है यहां एक चीज़ आप नोटिस कर रहोंगे योजनाओं के बारे में जादा धिया जा रहा है योजनाओं के बारे में जादा से जादा कुश्चन्स बन रहे हैं तो आप लोगों को यह पेपर बताई है इसलिए जा रहे तो इसके जो ऑप्शन्स थे वो क्या-क्या थे प्रथान मंत्री वयवंदना योजना प्रथान मंत्री क्रशी स्रचियाई योजना प्रथान मंत्री सी था अंतियोदा योजना और डी था त्वरेत सिचाई लाब कारिक्रम तो देखिए इसका जो सही उत्तर था वो था प्र सर्वश्रेष्ट अभिनेत्रियों को राष्ट्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया तो यह देखे सारे कोशन यहां देखा जाए तो करंट के बन रहे हैं तो मेक शूर कि आपका जो करंट अफेर वाला पोर्शन है वो बिलकुल स्ट्रॉंग रहे हैं अगला देखते हैं अगला जो प्रशन है वो कुछ अस्तरा से हैं प्रथम लोगतांत्रिक धंग से निर्वाचिस सामेवादी सरकार का गठन खाले स्थान में हुआ तो देखे इसका जो सही उत्तर है वो 1957 में केरला में हुआ था लोगतांत्रिक धंग से सामेवादी सरकार का गठन खीक है आगे देख लेते हैं मद्यप्रदेश के किस जिले में भारती वन प्रबंद संस्थान इस्तित है ए इंदौर बी उज्जेन सी गौलियर और डी भौपाल तो इसका जो सही उत्तर होगा वो आएगा डी भौपाल अगला देखते हैं इसका उत्तर देखिए करेंट का प्रेशन इसलिए में आपको यह प्रेपेर कर लेना ही कि 2020 का क्या था विश्य ठीक है चलिए तो इस कोश्चन को अभी जैसे 2018 में जो विश्य था वो शांती के लिए योग था वाकि आगे डिसकस करना मुझे नहीं लगता कि 2018 का आप सी यहां पर पूछा जाएगा अगला देख लेते हैं विश्य का सब इस प्रेशन का उत्तर आप सभी को देना है तो जल्दी से कमेंट डॉक्स में मुझे कमेंट करके उत्तर बताएंगे आप सभी लोग जी माजोली जो दीप है वो असम में स्थित है ठीक है बिल्कुल सही उत्तर है असम इसका राइड एंसर होगा आगे देखते हैं कड़कनात मांस जिसे हाली में जी आई टेक मिला है वहां मध्यप्रदेश के किस जिले की विश्यष्टा है देखी MPG किसे प्रिशन आया है त जो है वो इसका सही उत्तर है जो कडखनात जो ब्रीड होती है मुर्गे की वो कहां से मिलता है जाबवा से मिलता है ठीक है चलिए आगे देखते हैं और अगला जो प्रशना है वो हमारे पास कुछ इस तरह से हैं बारत के पहली हाई स्पीड बुले ट्रेन मुंबई और खा बीच दोड़ेगी अगला है मध्यप्रदेश के उस धुरूपत कलाकार का नाम बताई है जिनने 2012 में पदम श्री से सम्माने गया अब देखें यहां 2012 कभी आपसे प्रश्न पूछ लिया गया है तो आपको सभी सालों का जो करंट फेर उस पे जो बहुत जादा जैसे पदम श्री पदम विभूशन तो इन पर आपको अपनी एक नजर जरूर रखनी है ठीक है चलिए तो यहां पर इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो क्या होगा फेले ऑप्शन देख लेते हैं अगला है होशंगा बाद में उस कंपनी का नाम बताई है जो बैंक को नोट और सुरक्षा पत्र बनाती है A. करंसी नोट प्रेस B. इंडिया सेक्यूरिटी प्रेस C. भारत सरकार मिंट इंडियन गौर्वर्मेंट मिंट भी जिसे कहते हैं और D. सेक्यूरिटी पेपर मिल इसका उत्तर आप सभी को जल्दी से कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बताना है ठीक है जी हां बिल्कुल चाही इसका जो उत्तर है वो होता है सेक्यूरिटी पेपर मिल जहां पर बैंक नोट और सुरक्षा पत्र बनते हैं अगला प्रश्ण है भारत सरकार द्वारानिम ने उद्देश्व के लिए स्वतंत्र मुल्यानकन कारिक्रम बनाया गया ए सारवजनिक शेत्र की कमपनियों के लेखा परिक्षा का आयोजन करने है तू बी कुछ प्रमुक कारिक्रमों की सारवजनिक जवाबदाही में व्रद्दी है तू तो इसका सही उतर जो होता है वो होता है कुछ प्रमुक कारिक्रमों की सारवजनिक जवाबदाही में व्रद्दी है तू ये कारिक्रम बनाया गया है ठीक है अगला देखते हैं साशन के स्वच सर्वेक्षन सरवे 2018 के मुताबिक आप देखे ये प्रिवियस येर है इसलिए यहां 2018 की बाते की गई है अगर अभी की कंडिशन की मैं बात की जाओ तो वहां आपसे 2020 का डेटा पूछा जाएगा तो आपको श्योर करना है कि 2020 का जो हमार उसे वह 2020 पूछने वाले ठीक है तो यहां पर ऑप्शन से ए इंदार बी जबलपुर सी गौलियर और डी भोपाल तो उस समय जो दूसरा स्थान प्राप्त हुआ था वह भोपाल को हुआ था प्रत्थम स्थान जो प्राप्त हुआ था वह इंदार को हुआ था आपको 2020 2019 का देटा कंप्लीट रखना है ठीक है चालिए तो यहां पर अगला प्राप्रिश pillars के और हम लोग बढ़ जाते हैं और जौन रोला सॉप्र प्रस्ण कि याद करते चलीएं की अनुसरा निमनलिकित में से कौंसी प्रजाती अति सम्वीधन शील है ए, स्पॉर्ट बिल्ड पहलीकन बी, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड सी, जंगली उल्लू या डी, लेसर फ्लोरीकन तो यहाँ पर आएगा कि जो सबसे जादा अति सम्वीधन शील है वो है स्पॉर्ट बिल्ड पहलीकन ठीक है, देखिए अगला प्रश्ण देख लेते हैं फिर मैं आपको साली चीज एक साथ बताने वाली हूँ मद्य प्रदेश में निम्न लिखित में से कौन सा खनीज मलाजखन ख़दान में पाया जाता है या मलाजखन ख़दान से सम्बन देते अगला प्रश्ण है निम्न में से कौन सा राजज भारत में यूके द्वारा डी एफ आईडी अंतराश्ट्री विकास विभाग जिसे हम बोलते हैं डेपार्टमेंट फोर इंटरनेशनल डेवलप्मेंट केंद्री राजज्यों की सूची में नहीं है और इसका जो सही उतर है वो है राजस्थान राजस्थान ऐसा राज्य है जो अंतराश्ट्री विकास विभाग राज्यों की सूची में नहीं आता और इसी के साथ साथ आपको एक चीज और याद रख लेनी यह 20 question हो चुके हैं question एकदम static पूछ रहे आप से ठीक है static पूछा गया है mbg question पूछे गया है और mostly current affair पूछा गया है तो आपको अपना यह portion बिल्कुल strong रखना है ठीक है तो सभी लोग अच्छे से पढ़िए घरों में रहिए सरक्षित रहिए आने वाले और भी हम लोग papers आप लोग लेकर आएंगे तब तक के लिए थैंक्यू कास दोस्तों ऐसी और वीडियोज के लिए अभी सब्सक्राइब कीजे MP परिक्षा चैनल को और बेल आइकन दवाना ना भूले और अगर आप किसी भी एक्जाम की तयारी कर रहे हैं तो अभी डाउनलोड करें परिक्षा आप